स्लीप बहुत रिजुविनेटिंग फैक्टर है। स्लीप आपके बॉडी को इन्फ्लेमेशन से रोकता है। आज के तारीख में हम लोग लेट सोना चालू किए और लेट उठना चालू किए। लेट सोने से मेरा मतलब है क्योंकि इतने सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म है, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, इसके वजह से हमें उन लोगों ने बांध के रखा है एक सीरियल्स के वजह से। तो ये सीरियल्स बहुत एडिक्टिव होते हैं। एक बार दो बार आपने उसके एपिसोड देख लिए तो आपको ऐसा इच्छा होती है कि इसको कंप्लीट करो। कब आपके दो या तीन बज जाएंगे आपको पता नहीं चलेगा। सुबह आपको उठ के आठ बजे अपने डब्बा बनाना है या ऑफिस जाना है, तो आठ बजे उठने की वजह से आपकी नींद पूरी नहीं होगी। चार पाँच घंटे की नींद सफिशिएंट नहीं होती है, तो दिन में आपका फ्रेशनेस चला जाएगा। कहानी शुरू होके फिर से रात में वही कहानी आती है कि आपको रात में फिर लेट नींद आएगी, आप एक दो बजे तक सोओगे नहीं, आप मोबाइल में या टीवी में रहोगे और उसके बाद साइकिल ख़राब होते चले जाएगी। तो जो स्लीप साइकिल है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रातें सोने के लिए है। जैसे ही शाम ढले, गांव खेड़ों में आज भी सात आठ बजे बिस्तर पे जाने का और नौ बजे के पहले सो जाता है। सूर्योदय होता है, जैसे ही सूरज निकलता है पाँच छः बजे, उसके साथ वो लोग उठना चालू हो जाते हैं। हमें शहर में ये प्रॉब्लम आ गई है कि हम सोते एकदम लेट है, उठते एकदम लेट है, तो उससे बीमारियां आना तय है। तो जो हमारा स्लीप वेक साइकिल है ये सबसे बेकार हुआ है। इसके वजह से हमारा नाइट्रिक ऑक्साइड कम हुआ है, हमारे वेसल की थिकनिंग हो गई है और हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ना चालू हुआ है। इसका प्रूव्ड एग्जाम्पल है ऑब्स्ट्रक्टिव sleep apnea. ये ओएसए नाम की एक बीमारी है जिसमें जो व्यक्ति बहुत वजनदार या मोटा हो जाता है, जिसका गला मोटा हो जाता है, जिसका चेहरा मोटा हो जाता है, वो व्यक्ति जब सोने की कोशिश करता है तो उसकी ज़बान पीछे गिर जाती है, उसके गले के वजह से वो सो नहीं पाता। वो व्यक्ति खर्राटे में नींद बिचक बिचक के उठता है, पूरी तरह नहीं उठता लेकिन उसकी नींद खलन हो जाती है, उसकी नींद एक जैसे नहीं होती है, डीप स्लीप नहीं होती है। तो जो इस तरह का व्यक्ति सो रहा है वो हर घंटे में अगर पांच बार से ज़्यादा उठ रहा है तो उसको हम ऑब्स्ट्रक्टिव sleep apnea लेबल करते हैं। वो एपनिया लेबल करने के बाद बाईपैप का सुझाव देता है, जिसके वजह से उसको पॉजिटिव प्रेशर ऑक्सीजन मिलेगा या पॉजिटिव प्रेशर एयर मिलेगी, तो पॉजिटिव प्रेशर से उसका नींद कंटिन्यूअसली स्टेबल रहेगा और वो दिन में फ्रेश रहेगा। अगर ऐसा व्यक्ति अगर सो नहीं रहा है, रात भर में वो बेचैन हो रहा है, तो ऐसा अगर महीनों महीनों चल रहा है तो उसका दिन खराब रहेगा। वो जहां बैठेगा वहां सो जाएगा, उसकी बेचैनी रहेगी, वो अच्छे से फ्रेश महसूस नहीं करेगा, उसका बीपी बढ़ना ही बढ़ना है, उसका शुगर बढ़ना ही बढ़ना है, वो मोटापा उसका कभी कम नहीं होने वाला, वो चिड़चिड़पना महसूस करेगा, उसको बच्चों की आवाज़ अच्छी नहीं लगेगी, उसको चिड़िया की आवाज़ अच्छी नहीं लगेगी, वो हर चीज़ में चिड़चिड़ करेगा। तो ये जो ऑब्स्ट्रक्टिव sleep apnea है ये बीमारी मोटापे की वजह से आई है।